तो गाइस स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में, जहां पर मैं बात करने वाला हूं क्या फाइनली नाइट ऑफ चैंपियंस वो जगह होने वाली है जहां पर हमें ब्लड लाइन का ब्रेकअप देखने को मिलेगा और क्या Roman Reigns undisputed tag team champion बनेंगे या फिर नहीं बनेंगे। इसके अलावा ब्लड लाइन का फ्यूचर क्या होने वाला है, इन्हीं सब चीजों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। और गाइस मैं आपको पहले ही बता दूं, ये वीडियो मेरी ओपिनियन बेस्ड होने वाली है, यानी मुझे स्टोरी लाइन देखकर जो भी लग रहा है वही मैं आपको बताऊंगा। और अगर आप इस वीडियो में कोई भी न्यूज या फिर रूमर जानना है तो वो इस वीडियो में नहीं होने वाला, बल्कि यहाँ पर मैं खुद के ओपिनियन देने वाला हूँ। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज नाइट ऑफ चैंपियंस का दिन रोमन रेंस के लिए काफी बड़ा दिन होगा, इसमें तो कोई भी शक नहीं, क्योंकि उस दिन वो अपने हजार दिन एज अ चैंपियन पूरे करने वाले हैं। लेकिन क्या वो उसी दिन अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियन भी बन जाएंगे? तो पर्सनली अगर मैं इसका जवाब दूं तो मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि जिस तरह से रोमन रेंस दी ऊसोस को ट्रीट कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता वो यहाँ पर रोमन रेंस को टैग टीम चैंपियनशिप जीतने भी देंगे। हमने स्मैकडाउन पर देखा था पहले रोमन रेंस जे ऊसो के पीछे पड़े हुए थे और अब हम देख रहे हैं कि वो जिमी ऊसो के पीछे पड़े हुए हैं। और पिछले स्मैकडाउन के एपिसोड में हमने देखा कि दी ऊसोस ने सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस के ऊपर अटैक कर दिया था, जिससे रोमन रेंस को काफी ज्यादा गुस्सा आया, क्योंकि ऊसोस ने सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस पर अटैक करने से पहले एक बार भी रोमन रेंस से नहीं पूछा। और हमने बैक स्टेज भी देखा था रोमन रेंस जिमी ऊसो और जे ऊसो पर काफी ज्यादा गुस्सा कर रहे थे, और वो चीज भी हम देख रहे हैं जब से दी ऊसोस अपनी टैग टीम चैंपियनशिप्स को हारे हैं, तब से मानो रोमन रेंस उन्हें मुंह नहीं लगा रहे। और पहले रोमन रेंस उन्हें ऑर्डर भी दिया करते थे कि तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो करना है, लेकिन अब मानो रोमन रेंस उन्हें ब्लड लाइन के अंदर समझ नहीं रहे हैं। और हम पहले दिन से ही देख रहे हैं जब से जे ऊसो ब्लड लाइन में आया है तब से ही रोमन रेंस उन पर काफी ज्यादा दादागिरी करते हैं। उन्हें जे ऊसो को जैसे चलाना होता है वो वैसे चलाते हैं। और काफी समय से जे ऊसो को देखकर ये लग रहा था कि वो रोमन रेंस से परेशान आ चुके हैं, लेकिन उस समय पर जिमी ऊसो रोमन रेंस का साथ देते थे और कई बार जिमी ऊसो ने ही जे ऊसो को ब्लड लाइन में आने के लिए मनाया था। रॉयल रंबल में जब जे ऊसो ब्लड लाइन को छोड़कर चले गए थे, उसके बाद वो केवल जिमी ऊसो के लिए वापस आए थे। और ऐसे में अब तो रोमन रेंस जिमी ऊसो को भी नहीं छोड़ रहे, वो तो उन पर भी दादागिरी कर रहे हैं। और जिमी ऊसो भी इस चीज से काफी ज्यादा तंग आ चुके हैं। तो ऐसे में इससे अच्छा मौका क्या हो सकता है। और ऐसे में मुझे लगता है कहीं ना कहीं जिमी ऊसो और जे ऊसो एक होने वाला है और वो नाइट ऑफ चैंपियन में कुछ ना कुछ ऐसा बड़ा सीन करेंगे जिसकी वजह से रोमन रेंस और Solo Sikoa undisputed tag team champion नहीं बन पाएंगे। और जहां तक मुझे लगता है इस मैच में ऐसा होगा कि जे ऊसो और जिमी ऊसो की वजह से रोमन रेंस और Solo Sikoa undisputed tag team championship नहीं जीत पाएंगे। इसके बाद रोमन रेंस फ्रस्ट्रेट होकर दी ऊसोस पर अटैक करेंगे और हमें ऑफिशियली ब्लड लाइन का ब्रेकअप देखने को मिलेगा। अब रोमन रेंस से क्यों अटैक करेंगे भाई? क्योंकि रोमन रेंस एक टॉप हील है और वो दिन उनके लिए खास होने वाला है, इसलिए मुझे लगता है wwe उन्हें थोड़ा भी कमजोर दिखाने वाली है। बल्कि यहाँ पर हो सकता है रोमन रेंस दी ऊसोस पर अटैक करने के बाद यहाँ पर स्टैंड टॉल करें और तभी तो हमें रोमन रेंस के लिए एक हील वाली फीलिंग आएगी और दी ऊसोस के लिए एक फेस वाली फीलिंग आएगी। और यहीं पर मुझे लगता है दी ऊसोस का फेस टर्न भी होने वाला है। इसके बाद ये हो सकता है कि नाइट ऑफ चैंपियंस के बाद जो स्मैकडाउन होगा वहां पर रोमन रेंस अपने हजार दिन सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन तब वहां पर दी ऊसोस इंटरफेयर करेंगे और इसके बाद हमें दी ऊसोस और रोमन रेंस के बीच एक स्टोरी लाइन चलते हुए नजर आएगी। और जैसे कि ज़ेरो न्यूज की तरफ से अपडेट आई थी, इसके बाद हमें सोलो सिकोआ और Roman Reigns versus the Usos का मैच समर स्लैम में देखने को मिलेगा। और जब दी ऊसोस ब्लड लाइन में नहीं रहेंगे तो मुझे नहीं लगता सोलो सिकोआ को वहां पर रहने का कुछ मतलब बनेगा। और ये मेरे ओपिनियन है, ऐसा हो सकता है कि समर स्लैम में भी रोमन रेंस और सोलो सिकोआ हार जाएं, वो भी सिर्फ सोलो सिकोआ की वजह से, जिसके बाद एक बार फिर से रोमन रेंस फ्रस्ट्रेट हो जाए और वो सोलो सिकोआ के ऊपर भी अटैक कर दें। इस चीज से वो एक बहुत ही तगड़े हील नजर आएंगे। और जैसे कि अपडेट्स आई रही थी कि हमें फ्यूचर में कभी ना कभी रोमन रेंस और सोलो सिकोआ का मैच देखने को मिलेगा ही, तो इससे अच्छा मौका क्या होगा जब ब्लड लाइन को तोड़ना ही है तो पूरा ही तोड़ दो। सोलो सिकोआ को रोमन रेंस के साथ रखकर भी क्या ही फायदा होगा। और समर स्लैम से ही क्या पता हमें रोमन रेंस और सोलो सिकोआ की स्टोरी लाइन देखने को मिले, क्योंकि हम देखते ही आ रहे हैं wwe कई बार रोमन रेंस और सोलो सिकोआ का मैच भी टीज कर रही है। एक बार तब जब रोमन रेंस ने सोलो सिकोआ का हाथ पकड़ लिया था, उस समय भी सोलो सिकोआ को काफी ज्यादा गुस्सा आ गया था। और एक ऐसा ही सीन हमें पिछले स्मैकडाउन में भी देखने को मिला था जब रोमन रेंस सोलो सिकोआ से टकरा गए थे। इसके बाद ऐसा लग रहा था जैसे कि सोलो सिकोआ को भी काफी ज्यादा गुस्सा आ गया हो और वो भी रोमन रेंस को काफी ज्यादा घूर रहे थे। तो कहीं ना कहीं इन दोनों का मैच भी wwe टीज कर ही रही है, तो क्यों ना जब ब्लड लाइन का एंड हो ही रहा है तो साथ ही साथ सोलो सिकोआ को भी अलग कर दिया जाए। बाकी गाइस मुझे तो यही लगता है नाइट ऑफ चैंपियंस में Roman Reigns undisputed tag team championships नहीं जीतने वाले, क्योंकि भले wwe Roman Reigns को ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम दिखा रही हो, लेकिन जब रोमन रेंस के पास चार चार चैंपियनशिप आ जाएंगी तो उनको हैंडल करना काफी ज्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि अब इतनी सारी चैंपियनशिप को तो वो एक साथ डिफेंड नहीं कर सकते। तो गाइस ये थे मेरे ओपिनियंस ब्लड लाइन के मैच को लेकर और उनके फ्यूचर को लेकर। आज की वीडियो बस यहीं तक थी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके जरूर बताना आपके हिसाब से नाइट ऑफ चैंपियंस में ब्लड लाइन का सीन क्या होने वाला है। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।